ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोग मेरे चैनल के माध्यम से ज्योतिष सीख भी रहे होंगे। ज्योतिष सीखने की इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम पुनः आपके सामने एक नया वीडियो लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। तो आइए सबसे पहले हम यह जानते हैं कि आज के वीडियो में चर्चा का विषय क्या है, आज हम किस विषय पर बात करने वाले हैं। प्रस्तुत है आज के वीडियो में चर्चा का विषय सप्तमांश कुंडली अर्थात D7 chart का फलादेश। जैसा कि आपको ज्ञात है कि इस समय हमारे चैनल पर वर्ग कुंडलियों की विशेष श्रृंखला प्रस्तुत की जा रही है और इसी श्रृंखला के अंतर्गत इस समय हमारे चैनल पर पांचवी वर्ग कुंडली अर्थात सप्तमांश वर्ग कुंडली की जानकारी आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। और सप्तमांश वर्ग कुंडली की आज यह चौथी वीडियो है। इसके पहले तीन वीडियो प्रस्तुत किए जा चुके हैं, उनको देखने के बाद जब आप यहाँ तक पहुँचेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, इसलिए पहले उन तीनों वीडियो को देखिए, उसके बाद यहाँ तक आएंगे तो सप्तमांश कुंडली के बारे में समुचित जानकारी प्राप्त करते हुए इसे समझ सकेंगे। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि सप्तमांश वर्ग कुंडली अर्थात D7 chart का फलादेश पाराशरी मतानुसार और मानसागरी सिद्धांत के अनुसार पर दो अलग-अलग तरह से प्रस्तुत किया गया है। मंजिल एक ही है, रास्ता थोड़ा बदल गया है। आज की इस वीडियो में हम आपके सामने पाराशरी सिद्धांत के आधार पर सप्तमांश कुंडली के फलादेश के बारे में जानकारी लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। अगली वीडियो में हम मानसागरी सिद्धांत के अनुसार पर सप्तमांश वर्ग कुंडली का फलादेश आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। सप्तमांश वर्ग कुंडली के लग्न का बलवान होना संतान उत्पत्ति को सुनिश्चित करता है। यदि सप्तमांश वर्ग कुंडली का लग्न प्रबल है, बलवान स्थिति में है, शुभ स्थिति में है, तो संतान उत्पत्ति को सुनिश्चित करता है, अर्थात संतान उत्पत्ति अवश्य होगी। सप्तमांश कुंडली में पंचम भाव, पंचमेश एवं पंचम भाव के कारक ग्रह बृहस्पति का बलवान होकर शुभ स्थिति में होना संतान उत्पत्ति की पुष्टि करता है। सप्तमांश कुंडली में देखिए पंचम भाव, फिर देखिए पंचमेश, फिर पंचम भाव के कारक ग्रह बृहस्पति, इनको देखिए, यदि बलवान हैं, शुभ स्थिति में हैं, तो संतान उत्पत्ति निश्चित ही होगी, क्योंकि ये तीनों बलवान हैं तो संतान उत्पत्ति की पुष्टि होती है। सप्तमांश कुंडली के लग्नेश तथा लग्न पर उपस्थित ग्रह, पंचमेश एवं पंचम भाव में उपस्थित ग्रह, पंचम भाव के कारक ग्रह बृहस्पति एवं बृहस्पति से पंचम भावेश अर्थात बृहस्पति से जो पांचवा भाव है उसके स्वामी एवं बृहस्पति से पंचम भाव में उपस्थित ग्रहों की अंतर्दशा में संतान उत्पत्ति का प्रबल योग बनता है। इतनी सारी चीजों को देखिएगा।
सप्तमांश कुंडली के लग्नेश को देखिए या लग्न पर उपस्थित ग्रह को देखिए, फिर देखिए कि पंचमेश कौन है, फिर पंचम भाव पर कौन-कौन से ग्रह उपस्थित हैं, फिर पंचम भाव के कारक ग्रह बृहस्पति को देखिए, फिर बृहस्पति जहां पर बैठे हैं वहां से पांचवें भाव तक जाइए और पांचवें भाव के स्वामी को देखिए। उसके बाद बृहस्पति से पांचवें भाव तक जहां आप गए हैं उस भाव में उपस्थित ग्रहों को देखिए। जो भी ग्रह इस स्थिति में हैं उन ग्रहों की अंतर्दशा में संतान उत्पत्ति का प्रबल योग बनता है। जन्म कुंडली के लग्नेश सप्तमांश कुंडली के छठवें, आठवें, बारहवें भाव में अर्थात त्रिक भाव में स्थित हों तो ऐसी स्थिति में जातक का अपने संतान के साथ संबंध अच्छे नहीं होते हैं। जन्म कुंडली के लग्नेश को सप्तमांश कुंडली में देखिए। जो जन्म कुंडली के लग्नेश हैं सप्तमांश कुंडली में यदि त्रिक भाव में बैठ जाएं तो यह स्थिति खतरनाक होती है, क्योंकि ऐसी स्थिति में जातक का अपने संतान के साथ संबंध अच्छे नहीं होते हैं, संतान के साथ मतभेद होता है, संतान के साथ झगड़े झंझट या विवाद की स्थिति बनी रहती है। जन्म कुंडली के लग्नेश की सप्तमांश कुंडली में शुभ स्थिति में होना संतान से अच्छे संबंधों को दर्शाता है। जन्म कुंडली के लग्नेश को देखिए कि सप्तमांश कुंडली में कहां बैठे हैं। जन्म कुंडली के लग्नेश सप्तमांश कुंडली में यदि शुभ स्थिति में होते हैं तो संतान से अच्छे संबंध होते हैं। यह स्थिति संतान से अच्छे संबंधों को दर्शाता है। सप्तमांश कुंडली के पंचम भाव से पहली संतान का, सप्तम भाव से दूसरी संतान का विचार किया जाता है। उसके बाद इसी तरह से एक एक भाव छोड़ करके आगे बढ़ते जाइए। नवम भाव से तीसरे संतान का, एकादश भाव से चौथे संतान का विचार किया जाता है। इसी प्रकार एक एक भाव छोड़कर आगे बढ़ते जाइए और अन्य संतानों का विचार करते जाइए। सप्तम भाव से द्वितीय विवाह के संतान का जन्म देखा जाता है। सप्तम भाव से यदि आप द्वितीय विवाह किए हैं तो उस विवाह से जो प्रथम संतान उत्पन्न होने वाला है वह सप्तम भाव से देखा जाएगा। यदि आपका पहला ही विवाह है, एक ही विवाह हुआ है, तो उसका प्रथम संतान आप पंचम भाव से देखेंगे। लेकिन यदि आपका दूसरा विवाह हुआ है तो उसका प्रथम संतान सप्तम भाव से देखा जाएगा। सप्तमांश कुंडली में राजयोग संतान को उच्च स्थिति प्रदान करते हैं। वह अत्यंत बुद्धिमान एवं मेधावी होता है। सप्तमांश कुंडली में राजयोग बन रहा हो तो संतान को उच्च स्थिति में पहुंचा देता है। वह संतान अत्यंत बुद्धिमान होगा, मेधावी होगा, श्रेष्ठ होगा। धन योग अधिक संतान होना दर्शाता है। यदि सप्तमांश कुंडली में धन योग बन रहा है, धन योग बना मतलब धनी हो गए, धनी हो गए मतलब बहुत सारी धन संपत्ति हो गई, और बहुत सारी धन संपत्ति क्या हो रहा है, बहुत सारे संतान हो गए। सप्तमांश कुंडली के अष्टम भाव से नवमेश का संबंध संतान को गोद लेना दर्शाता है। यदि सप्तमांश कुंडली के अष्टम भाव से सप्तमांश कुंडली के नवमेश का किसी भी तरह से संबंध बन जाए, चाहे अष्टम भाव में उपस्थित हों, चाहे अष्टम भाव पर दृष्टि दे रहे हों, चाहे अष्टम भाव पर उपस्थित ग्रह की दृष्टि नवमेश पर पड़ रही हो, कुल मिलाकर के अष्टम भाव से नवमेश की किसी भी तरह से संबंध सप्तमांश कुंडली में बन रहा हो, तो यह स्थिति संतान को गोद लेना दर्शाता है। अर्थात आपको संतान उत्पत्ति नहीं होगी, आप किसी न किसी अन्य व्यक्ति का संतान अपने पास रखेंगे, उसे गोद लेकर के आएंगे और उसका पालन पोषण करेंगे। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने सप्तमांश कुंडली अर्थात D7 chart का फलादेश पाराशरी सिद्धांत के अनुसार पर प्रस्तुत किया गया। अगली वीडियो पर हम मानसागरी सिद्धांत के अनुसार पर सप्तमांश वर्ग कुंडली का फलादेश लेकर के प्रस्तुत होंगे। यदि आप ज्योतिष में रुचि रखते हैं और इसी तरह से ज्योतिषी कक्षाएं निरंतर प्राप्त करते रहना चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब भी हमारे चैनल पर कोई भी ज्योतिषी कक्षा उपलब्ध कराई जाए तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो और आप उस ज्योतिषी कक्षा को प्राप्त करते हुए एक निपुण ज्योतिषाचार्य बन सकें। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।